हेलो एवरीवन, Class 10 का Quadratic equation का कंसेप्ट लेक्चर 4 है ये। हम लोग अभी तक कर रहे थे कि Quadratic equation को factorization method से सॉल्व कर रहे थे। अभी भी factorization method से ही कुछ और भी Quadratic equation को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले एक क्वेश्चन देखोगे, इस क्वेश्चन को अगर देखने से ये किसी भी तरीके से Quadratic equation तो नहीं दिख रहा है, तो ऐसा भी नहीं है कि ये लीनियर इक्वेशन भी दिख रहा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, इसे स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट करना होगा। स्टैंडर्ड फॉर्म में कन्वर्ट कैसे किया जाए, तो देखो ये पार्ट जो है ये डिनोमिनेटर में है, तो अगर इसे इस साइड भेजें तो ये मल्टीप्लाई में चला जाएगा, ये पार्ट इधर डिनोमिनेटर में है तो इस साइड भेजेंगे तो इधर मल्टीप्लाई में जाएगा। यानी एक्चुअल में क्या हो रहा है, यहाँ पे क्रॉस मल्टीप्लाई हो रहा है। तो मैं क्रॉस मल्टीप्लाई करूँगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, x plus three into two x minus three is equal to three x minus seven into x plus two. अब इनसे मल्टीप्लाई करेंगे, जब इससे मल्टीप्लाई करोगे तो एक बार x से मल्टीप्लाई करेंगे, एक बार 3 से। तो जब x से मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा two x square minus three x, और जब 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो plus six x minus nine. Same इसी तरीके से यहाँ पर भी करेंगे तो ये क्या हो गया, three x square plus six x minus seven x और ये माइनस फोर्टीन। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा two x square plus three x minus nine, और इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा three x square minus x minus fourteen. एक चीज़ ध्यान दोगे, ठीक है। अब इसे क्या करते हैं, सबको लेफ्ट हैंड साइड में लेकर आते हैं। तो ये क्या हो गया, टू एक्स स्क्वायर, ये प्लस का इस साइड आएगा तो minus three x square, three x plus का है, ये माइनस का इस साइड आएगा तो प्लस का, ये माइनस नाइन, ये प्लस फोर्टीन इस साइड आया, सॉरी माइनस फोर्टीन इस साइड आएगा तो plus fourteen, is equal to में कुछ नहीं बचा तो जीरो। ये क्या हो गया, ये minus x square plus four x plus five is equal to zero. सबको अगर राइट हैंड साइड में भेजेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा x square minus four x minus five equal to zero. तो ये हो गया मेरा Quadratic equation का फॉर्म। अब factorization का यूज करके factorization method का, यानी बीच वाले को स्प्लिट करके कर सकते हैं। तो इसे इसके कोफिशिएंट 1 है, इसका कोफिशिएंट माइनस फाइव है, तो क्या आ गया, माइनस फाइव मल्टीप्लाई करने पे लाना है और प्लस कर पे क्या लाना है, माइनस फोर। तो किस तरीके से बांटा जाए, तो देखो अगर मैं ये माइनस का फाइव और प्लस का वन करूँगा, ठीक है, तो ये माइनस का फोर आ जाएगा, और जब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे माइनस फाइव प्लस वन, तो ये क्या आ जाएगा, माइनस का फाइव आ जाएगा, यानी माइनस फाइव प्लस वन में हम इसे स्प्लिट कर सकते हैं। तो x square minus five x plus x minus five is equal to zero. X common हो गया तो क्या हो जाएगा, एक्स माइनस फाइव। इन दोनों से कुछ भी कॉमन नहीं हो रहा है, वन तो हर जगह से कॉमन हो जाएगा, तो वन मैंने कॉमन लिया, x minus five is equal to zero. अब इसे सॉल्व करेंगे तो एक्स माइनस फाइव कॉमन हो जा रहा है, तो क्या आ जाएगा, एक्स प्लस वन। अब देखो दोनों को बारी बारी से जीरो के इक्वल करेंगे तो एक्स माइनस फाइव को मैं जीरो के इक्वल कर दे रहा हूँ और एक्स प्लस वन को भी मैं जीरो के इक्वल कर दे रहा हूँ। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू कितना आ गया, फाइव, और यहाँ से एक्स का वैल्यू आ जा रहा है माइनस वन। तो ये दो इसके रूट्स आ गए फाइव और माइनस वन। ओके, इस क्वेश्चन को देखोगे, ये दिया गया है, उसके बाद से बोला x is not equal to और थ्री फाइव, ये क्यों बताया गया, ये कंडीशन क्यों दिया है? तो इस कंडीशन को देखो, अगर x इक्वल टू थ्री होगा ना और थ्री यहाँ पर रखोगे तो थ्री माइनस थ्री जीरो हो जाएगा, तो ये x minus two by zero, okay. तो ये क्या हो जा रहा है, नॉन डिफाइन हो जा रहा है। तो नॉन डिफाइन ना हो इसलिए बोल दिया कि x का वैल्यू कुछ भी होगा लेकिन थ्री नहीं होगा, और फाइव भी यहाँ पर रखेंगे तो ये नॉन डिफाइन हो जाएगा, तो थ्री और फाइव नहीं हो सकता है, ये कंडीशन दिया गया है, ठीक है। अब इसे सॉल्व करते हैं। तो देखो इसे सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना होगा, एलसीएम लेना होगा। तो एलसीएम क्या हो जाएगा, x minus three into x minus five. अब जब हम इससे डिवाइड करेंगे x माइनस थ्री तो कैंसिल हो जाएगा, x माइनस फाइव हो जाएगा, यानी x माइनस फाइव से न्यूमरेटर में मल्टीप्लाई करेंगे तो x minus two into x minus five. Same इसी तरीके से x माइनस फाइव से डिवाइड किए तो x माइनस थ्री है, x माइनस थ्री से इसमें मल्टीप्लाई किए तो x माइनस फोर को मल्टीप्लाई कर देते हैं x माइनस थ्री से, ओके। और इसे सॉल्व करो, थ्री थ्री जब नाइन वन टेन, यानी ये हो गया टेन बाई थ्री। अब आगे बढ़ते हैं। तब इसे क्या करना होगा, मल्टीप्लाई करना होगा। तो मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो गया x square, okay, minus five minus seven x और प्लस टेन आ जाएगा। इसे करोगे तो ये हो जाएगा x square minus seven x plus twelve divided by, इसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो गया x square minus eight x plus fifteen is equal to ten by three. ऊपर वाले को ऐड करेंगे तो x square x square two x square minus fourteen x plus twenty two divided by x square minus eight x plus fifteen is equal to ten by three. Cross multiply कर देते हैं, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये थ्री इससे जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा और टेन इससे जाकर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा six x square minus forty two x plus sixty six, three से मल्टीप्लाई कर दिए और इसमें क्या करेंगे टेन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा ten x square minus eighty x plus one fifty. अब देखो सबको लेफ्ट हैंड साइड लेके आते हैं तो six x square minus ten x square minus forty two x पहले से ये एटी एक्स इधर आ जाएगा तो प्लस का एटी एक्स आएगा, sixty sixty six minus one fifty is equal to zero. इसे सॉल्व करोगे तो ये आ जाएगा माइनस फोर एक्स स्क्वायर, इन दोनों को सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा थर्टी एट एक्स और इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो गया minus eighty four is equal to zero. सबको अगर राइट हैंड साइड में भेजे तो four x square minus thirty eight x plus eighty four is equal to zero. अब देखो इस सब में कॉमन है, क्या कॉमन हो जा रहा है, टू कॉमन हो जा रहा है। तो जब मैं अगर टू कॉमन ले लूँ तो क्या हो जाएगा two x square minus nineteen x plus forty two Is equal to zero. Two को उधर डिवाइड में भेज देंगे, कोई फ़र्क नहीं होगा क्योंकि जीरो डिवाइड बाई टू कितना होगा, जीरो ही। तो two x square minus nineteen x plus forty two is equal to zero. अब हमें इसे क्या करना है, इसे फैक्टराइज करके बनाना है, यानी बीच वाले को स्प्लिट करना है। तो ऐड कर, मल्टीप्लाई पे क्या आना चाहिए, तो फोर्टी टू इंटू टू कितना हो जाएगा, एट्टी फोर आना चाहिए। और ऐड करने पे क्या आना चाहिए, माइनस का नाइनटीन। तो यहाँ से कंक्लूजन क्या निकल रहा है कि दोनों या तो माइनस का होना चाहिए या फिर दोनों प्लस का होना चाहिए। ओके, और यहाँ से क्या मिल रहा है कि अगर दोनों या तो माइनस का होना चाहिए या फिर एक माइनस का और एक प्लस का होना चाहिए। ठीक है, तो ये वाला कंक्लूजन दोनों में मिल जा रहा है। तो इस तरीके से ब्रेक करेंगे तो फोर एटी फोर को कैसे ब्रेक करोगे कि नाइनटीन आ जाए। ओके, तो ध्यान से देखोगे, अगर 84 को 12 इंटू सेवन करें तो ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर और ट्वेल्व सेवन नाइनटीन हो जा रहा है, दोनों का दोनों माइनस में ले लेते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से ब्रेक कर सकते हैं। ओके, ये आपको मैंने पहले सिखाया इसलिए इस पर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। तो ये minus twelve x minus seven x plus forty two is equal to zero. अब यहाँ पर कॉमन ले लेंगे, क्या कॉमन हो जा रहा है, टू एक्स, तो क्या बचा एक्स माइनस सिक्स, यहाँ से माइनस सेवन कॉमन हो गया तो एक्स माइनस सिक्स बचा is equal to zero. X minus six common हो जा रहा है तो क्या हो जाएगा, two x minus seven equal to zero. दोनों को बाई बाई से जीरो के इक्वल करेंगे तो एक्स माइनस सिक्स एक बार जीरो के इक्वल हो जाएगा और एक बार two x minus seven zero के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ से एक्स का वैल्यू आ जाएगा सिक्स और यहाँ से एक्स का वैल्यू आ गया सेवन बाई टू। तो ये दो इसके रूट्स हो गए। ओके, इस क्वेश्चन को देखो, ये किसी भी तरीके से Quadratic equation का फॉर्म तो नहीं दिख रहा है, तो हमें Quadratic equation का फॉर्म चेंज करना होगा। यहाँ पर वेरिएबल दिया है कि एक्स वेरिएबल है, ए बी जो है वो कांस्टेंट है, तो मैं वेरिएबल को एक तरफ करता हूँ। तो वेरिएबल को एक तरफ करना होगा तो one by a plus b plus x, ये वन बाई एक्स प्लस में इस साइड आएगा तो minus one by x is equal to one by a plus one by b. अब अगर इसे एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, a plus b plus x into x, divide करोगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, एक्स बचेगा, एक्स में वन से मल्टीप्लाई किए तो एक्स माइनस एक्स से एक्स कैंसिल, ये पूरा का पूरा बचेगा, इसे मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या हो गया, a plus b plus x. Okay, अब देखो इस साइड एलसीएम लेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी, डिवाइड करो तो ए से कैंसिल, बी बचा तो ये बी हो गया, बी से b cancel, a, a into one a. Okay, अब देखो यहाँ पर साइन चेंज हो जाएगा तो ये minus a minus b minus x divided by a plus b plus x into x is equal to, इसे ए प्लस बी भी अरेंज करके चाहे तो लिख सकते हैं, डिवाइड बाई ए बी। अब देखो ये एक्स और माइनस एक्स क्या हो गया, कैंसिल हो गया, तो क्या बचा माइनस ए माइनस बी, तो वहाँ से मैं माइनस को कॉमन ले लूँ तो ए प्लस बी हो जाएगा, और नीचे देखोगे, नीचे मैं क्या करता हूँ, a plus b plus x into x है, इसे वैसे के वैसे ही रहने देते हैं, और ये हो गया a plus b by a b. अब ये देखो, ये जो ए बी है ये इधर न्यूमरेटर में दूसरे साइड जाएगा डिनोमिनेटर में, तो ये ए प्लस बी और ए प्लस बी क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा। तो मैं अगर इसे कैंसिल कर दूँ तो मुझे क्या मिलेगा, minus one by a plus b plus x into x is equal to a plus b by a b. Okay, sorry a plus b तो कैंसिल हो गया ना, तो यहाँ पे तो वन बचा है ना, तो वन बाई ए बी बचा। ये ए प्लस बी और ये ए प्लस बी क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया था, तो ये हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो minus a b is equal to a plus b plus x into x आया। अब इसे मल्टीप्लाई करते हैं, सबको एक तरफ करते हैं, ठीक है। तो इस ए बी को उधर भेज देते हैं तो प्लस में आ जाएगा, तो देखोगे और इस साइड जीरो आएगा, तो जीरो इज इक्वल टू इसे मल्टीप्लाई करते हैं तो a x plus b x plus x square plus a b. अब इसे अरेंज अगर कर लें तो x square plus a x plus b x plus a b is equal to zero. अब देखो इन दोनों से एक्स कॉमन है, एक्स मैंने कॉमन ले लिया तो क्या हो गया, एक्स प्लस ए। यहाँ से बी कॉमन ले लेंगे तो x plus a is equal to zero. देखो कहीं पर भी कुछ भी ऐसा नहीं यूज किया जा रहा जो आपको पहले से नहीं बताया गया है, ठीक है। तो पहले से जो सारी चीज़ें बताई गई हैं बस उसी को यूज किया जा रहा है। बस आप अगर ध्यान से मैथ को अच्छे से बनाओगे सारे इक्वेशन को तो सारे के सारे क्वेश्चन सॉल्व होंगे, थोड़ा सा आपका फोकस चाहिए। अब देखो दोनों को बाय बाय से जीरो के इक्वल करेंगे तो एक्स प्लस एक बार जीरो के इक्वल हो जाएगा और एक बार एक्स प्लस बी जीरो के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पर x का वैल्यू क्या हो गया, माइनस ए, और यहाँ से x का वैल्यू क्या आ जाएगा, माइनस बी। तो ये दोनों उसके रूट्स हो गए। ओके, इस क्वेश्चन को देखो, इस क्वेश्चन को देखते ही एक चीज़ ध्यान में आया होगा कि ये two x minus one by x plus three है और जस्ट इसी का रेसिप्रोकल यहाँ पर दिया गया है, जस्ट इसी का रेसिप्रोकल, दोनों एक दूसरे के रेसिप्रोकल हैं, तो दोनों तो सेम चीज़ है। तो जैसे आपको लीनियर इक्वेशन टू वेरिएबल में बताया गया था कि अगर सेम चीज़ जैसा दिखे तो उसे हम कुछ मान लेते हैं, तो यहाँ पर भी सेम उसी तरह से मान लेंगे क्या, तो two x minus one by x plus three को मैं यहाँ पर मान लेता हूँ ये वाई। ओके, तो ये इक्वेशन क्या हो जाएगा, टू वाई, तो इसे वाई माना तो इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, यानी कि x plus three by two x minus one क्या हो जाएगा, तो इसका रेसिप्रोकल यानी ये हो जाएगा वन बाई वाई। तो two y minus three into one by y is equal to five, ये इक्वेशन बन जाएगा। तो इसे सॉल्व करोगे तो क्या हो गया, two y square minus three by y is equal to five, यानी इक्वेशन क्या बना, इक्वेशन हो गया two y square minus three is equal to five y. अब अगर इसे अरेंज करेंगे तो ये हो जाएगा two y square minus five y minus three is equal to zero. Okay, अब देखो सेम वही मेथड, तो हमें क्या करना है, कांस्टेंट और कोएफिशिएंट को मल्टीप्लाई यानी माइनस सिक्स लेकर आना है मल्टीप्लाई करने पे, और ऐड करने पे क्या आना चाहिए, माइनस फाइव आना चाहिए। तो ये मल्टीप्लाई करने पे आना चाहिए, तभी हो सकता है जब एक प्लस का और एक माइनस का हो तो।
अब ये क्या होगा, ये तो माइनस के केस में भी हो सकता है और एक प्लस का और एक माइनस का केस होगा तो भी हो सकता है। तो हमें दोनों में कौन क्या मिला, एक प्लस और एक माइनस का, ठीक है। तो सिक्स को ब्रेक करो तो देखो minus three sorry minus six और अगर प्लस का वन ले लें, ठीक है, तो ऐड करने पर माइनस फाइव हो जाएगा और माइनस सिक्स और प्लस वन को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस सिक्स भी आ जाएगा, यानी क्या हो गया माइनस सिक्स और वन में ब्रेक करेगा। तो two y square minus six y plus y minus three is equal to zero. तो यहाँ से टू वाई मैंने कॉमन ले लिया तो क्या बचा वाई और यहाँ पर माइनस थ्री, इन दोनों से वाई मैंने सॉरी वन कॉमन ले लिया तो क्या हो गया y minus three is equal to zero. Y minus three दोनों जगह से कॉमन है तो मैं बाहर ले लेता हूँ, तो क्या हो गया two y plus one. Okay, अब देखो दोनों को बारी बारी से जीरो के इक्वल करेंगे तो एक्स माइनस थ्री एक बार जीरो के इक्वल होगा और एक बार टू वाई प्लस वन ये भी जीरो के इक्वल होगा। तो यहाँ से वाई का वैल्यू आ गया थ्री और यहाँ से वाई का वैल्यू आ गया माइनस वन बाई टू। लेकिन मेरा सोल्यूशन कंप्लीट थोड़ी हुआ क्योंकि हमें y का वैल्यू थोड़ी पता करना था, हमें तो x का वैल्यू पता करना था। तो यहाँ से दो केस बन रहे हैं, एक केस फर्स्ट क्या हो जा रहा है, ध्यान से देखोगे, केस फर्स्ट क्या हो रहा है कि y का value three, y is equal to three, ठीक है, और y actual में हमने किसे माना था, तो हमने माना था two x minus y by x plus three को, यानी कि two x minus one by x plus three का जो वैल्यू है वो कितना आ गया, थ्री आ गया। अब इसे मल्टीप्लाई क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो क्या हो गया two x minus one is equal to three x plus nine. इसे सॉल्व करते हैं, टू एक्स को इधर भेज देते हैं, नाइन को उस साइड भेज देते हैं, तो क्या हो जाएगा minus one minus nine three x minus two x. तो क्या हो जा रहा है minus ten is equal to x, यानी कि एक्स का वैल्यू यहाँ से क्या आ गया माइनस टेन। ओके, दूसरा केस देखते हैं, केस टू, वाई का वैल्यू क्या था माइनस वन बाई टू और वाई का जो वैल्यू है वो क्या है two x minus one by x plus three is equal to minus one by two. अगर क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो क्या हो जाएगा, ये हो गया फोर एक्स माइनस वन और ये माइनस से मल्टीप्लाई करना है तो ध्यान रखोगे ये माइनस एक्स हो जाएगा और ये माइनस का थ्री हो जाएगा। एक्स को एक तरफ करते हैं तो ये माइनस का इस साइड आएगा तो प्लस एक्स और ये माइनस का वन है उस साइड गया तो प्लस का, तो क्या हो गया five x is equal to minus two, तो x is equal to minus two by five. तो क्या क्या एक्स के वैल्यू आ गए, एक्स का एक वैल्यू आया माइनस टेन और एक वैल्यू आ गया माइनस टू बाई फाइव, तो ये दोनों उसके क्या हो गए रूट्स हो गए। ओके, सॉरी एक जगह गलती हो गया, जब मैंने इसे क्रॉस मल्टीप्लाई किया ना तो ये फोर एक्स माइनस टू होगा ना, माइनस टू इधर आएगा तो ये प्लस का टू होगा, ये माइनस वन और ये माइनस वन, यानी कि माइनस वन बाई फाइव, तो माइनस टेन और माइनस वन बाई फाइव ये होगा। ओके, एक सवाल हो सकता है आपका कि क्या इसे एलसीएम लेकर सॉल्व नहीं कर सकते थे क्या? तो सॉल्व कर सकते थे लेकिन उससे थोड़ा सा लेंदी चला जाएगा, तो उससे बचोगे, ठीक है। जब रेसिप्रोकल दिखाई दे तो इस तरीके से करने की कोशिश करो। ओके।